खेसारी जी की फ़िल्म मुझे मिली, वो सपना सा था, क्योंकि जब फ़िल्म करने के बाद एक सेल्फी ली थी खेसारी जी के साथ, वो देख के मैं, मेरे आँखों, आँखें नम हो गई कि मैं मैं खेसारी जी के साथ कैसे फ़िल्में कर सकती हूँ।
हम्म,
कसौटी ज़िंदगी और गुड्डन तुमसे ना हो पाएगा और उड़ान भी किया मैंने और अलादीन भी कर चुकी हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो यह तीन चार सीरियल में अच्छा उसमें काम की, इंस्पेक्टरनी का करेक्टर मिलता था और बॉलीवुड फ़िल्म की थी वन डे, जिसमें ईशा गुप्ता है, उनके अपोजिट मेरा सब इंस्पेक्टरनी का करेक्टर था।
हम्म, वन डे हम्म,
और मैं हॉलीवुड भी फ़िल्म की हूँ द हंगरी नसीर जी के साथ।
हम्म। कब उड़ जाऊंगी मैं, लाख बिछा दो बंदिशें, फिर भी आसमान में जगह बनाऊंगी मैं। नमस्कार, मेरा नाम रत्नेश पांडे है और आप SIWAN NEWS का फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त हम लोग भेलपुर गांव में मौजूद हैं और आप देख रहे होंगे गांव का नज़ारा किस तरीके का है। पूरी तरीके से हरियाली और जो हरा भरा खेतों का जो इस वक्त का जो सीज़न होता है वो इस वक्त बना हुआ है। और ये वाक़या आज मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज SIWAN NEWS पे मैं आपको एक ऐसी अ, लड़की से मिलवाने जा रहा हूँ जो इसी गांव से निकल करके आज भोजपुरी भोजपुरी इंडस्ट्री के साथ साथ हिंदी इंड- अ, बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी अपना नाम और पहचान बना रही हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं SIWAN NEWS पे रिंकू भारती। बहुत बहुत स्वागत है रिंकू जी आपका SIWAN NEWS पे।
नमस्कार, और इस न्यूज़ चैनल के जितने भी दर्शक हैं उन सभी को मैं सादर प्रणाम करती हूँ। और जितने भी मेरे यूपी बिहार के लोग बा और लोग के हाथ जोड़ के हम गोड़ लागत नहीं, अपन आशीर्वाद ऐसे ही बनल रही।
तो अ, रिंकू जी, सबसे पहला मेरा सवाल आपसे ये रहेगा कि आप अ, इस गांव से निकल कर के बॉलीवुड इंडस्ट्री में गई, शुरुआत आपकी कहाँ से हुई है?
शुरुआत देखिए, मेरी शुरुआत 2013 में भौजी नंबर वन सीजन फाइव से हुई थी, जो कि नोएडा में एक फिल्म सिटी है। वहाँ पे आ, मैं फ़र्स्ट टाइम ऑडिशन देने गई। 2013 में ही ऑडिशन देखी थी, लेकिन उस टाइम जा नहीं पाई। फिर मैं सोचा नेक्स्ट ईयर मैं ट्राई करूँगी, और मैं गई और मेरा सिलेक्शन भी हुआ। उसमें आज जो सेलेक्ट किए थे मुझे वो राजीव मिश्रा जी हैं, जो आज बिग गंगा के क्रिएटिव डायरेक्टर हैं, और उन्होंने ही मुझे सेलेक्ट किया था। तो वहाँ से शुरुआत हुई थी।
अ, एक्टिंग का कीड़ा आपको बचपन से था कि फिर अ, कैसे हुआ अचानक से एक्टिंग में आ गई? क्योंकि क्या होता है अपने बिहार में एक ए, अपने बिहार में लड़कियों को आगे बढ़ाने का बढ़ने के लिए नहीं मौका मिल पाता है। उनको सिर्फ कहा जाता है कि घर में रहो, घर का चूल्हा चौका संभालो, और फिर आप निकल कर के गई।
हाँ बिल्कुल आ, सही कहा आपने। बचपन से मुझे ना डांसिंग का ज़्यादा शौक़ था और सिंगिंग का, तो ज़्यादा उस चीज़ का, लेकिन मैं कैसे जाऊंगी ये सब बिल्कुल मेरे जहन में नहीं था।
बिल्कुल।
फिर ये 2013 में ऑडिशन देखी तो मुझे लगा, और 13 में ऑडिशन देने के बाद एक्टिंग में इन्वॉल्व हो गई। सिंगिंग मुझे, मेरी सिंगिंग कहाँ चली गई मुझे खुद ही नहीं मालूम। अब मैं ज़्यादा सिंग एक्टिंग के तरफ हूँ और अच्छी भोजपुरी फ़िल्में कर रही हूँ। हालांकि बहुत मुश्किल है, एक गांव की लड़की, एक मतलब पूरा बिहार से यहाँ से निकल के मुंबई तक का जो सफ़र है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल भरा है।
हम्म, हम्म।
और मैं खुश हूँ कि मैं कहीं ना कहीं अब मैं कामयाब हूँ, बैक टू बैक मुझे फ़िल्में मिल रही हैं, बड़ी बड़ी फ़िल्में की हूँ और बहुत मुश्किल है। और मैं खुद एक प्रेरणा बनना चाहती हूँ बिहार के जितनी भी बेटियाँ हैं कि वो भी अगर वो मेहनत करेंगी, अगर मेहनत करना चाहती हैं, मेहनत करने से ही होगा, आपका हौसला बुलंद होना चाहिए, मेहनत करते रहो, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। बहुत सारी उलझनें आती हैं, मुश्किलें आती हैं, लेकिन घबराना नहीं चाहिए।
अ, रिंकू जी, मैं आपसे ये सवाल अ, करना चाहूँगा कि आपकी शिक्षा दीक्षा कहाँ से शुरुआत हुई थी बचपन में, कहाँ से आप शुरुआत की हुई थी?
देखिए, मैं यहीं पे, मैं भेलपुर गांव के निवासी हूँ, सिवान बिहार, और यहीं चाड़ी बाज़ार है जहाँ पे मैं पढ़ाई की। भगवान डॉक्टर एक स्कूल है भगवान सर का, जहाँ पे मैं पढ़ी और उसके बाद से क्लास सेवन तक ही पढ़ाई की हूँ। मैं पूरे देश को बताना चाहूँगी कि पढ़ाई में बचपन से मुझे इंटरेस्ट नहीं था और मैं बहुत भागती थी पढ़ने से, क्योंकि मुझे <laughs> कुछ ट्रांसलेशन वगैरह मिलते थे, कविता वो लर्न ही नहीं हो पाता था।
हम्म, हम्म,
आज मैं जब भी मुझे स्क्रिप्ट मिलता है तो मैं कहती हूँ या सोचती हूँ कि यार ये बचपन में मैं इतना परेशान होती थी पढ़ाई की वजह से कि नहीं पढ़ना, स्कूल नहीं जाना, आज वही काम मुझे मिल रहा है।
हम्म,
तो क्लास सेवन तक ही पढ़ी, उसके बाद से ओपन से भी पढ़ाई की, टेंथ बड़ी मुश्किल से मैंने कंप्लीट किया है, लेकिन वह प्रॉपर तरीके से जो मेरी पढ़ाई वो क्लास सेवन तक ही हुई है।
हम्म, हम्म।
और बस यही है शिक्षा <laughs> शिक्षा दीक्षा।
तो अ, अ, कुछ लोग मतलब बहुत सारे लोग हैं जो जिनको लगता है कि मतलब एक्टिंग में हमें पढ़ाई लिखाई की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम डायलॉग्स बोल देंगे, स्क्रीन पे आ जाएंगे। तो क्या अब आपको लगता है कि पढ़ाई भी महत्वपूर्ण अ, रखती है एक्टिंग में?
देखिए, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है।
हम्म,
मुझे हालांकि पछतावा नहीं होता क्योंकि मैं भोजपुरी में बोला जाओ तो एक नंबर के डरपोक रहनी पढ़ाई से। <laughs> तो एजुकेशन जन नहीं बहुत ज़रूरी बा, एजुकेशन बहुत ज़रूरी बा। एक्टिंग होखे चाहे कोई भी फील्ड होखे, पढ़ाई बहुत ज़रूरी बा, पढ़े के चाही।
हम्म,
हम सब लड़का लड़की से यह कहेम कि तू लोगिन पढ़ाई से मत भागल भैया लोग, पढ़ लोगिन, काहे से बहुत ज़रूरी बा।
हम्म,
स्क्रिप्ट याद में दिक्कत होला, अब तो धीरे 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 आदत पड़ गइल बा, बोलते बोलते बोले के आदमी सीख गइल, लेकिन मुश्किल हमरा भइल बा पढ़ाई के लेके, आज भी होला कहीं ना कहीं।
हम्म, हम्म, हम्म। तो आप घर पे कब आई हैं? लॉकडाउन में आई हैं या फिर कोई प्रोजेक्ट के सिलसिले में आई हैं?
नहीं, आ, ये अभी कोरोना काल में तो देखिए पूरा देश तबाह रहा है, अभी भी हर कोई उस चीज़ से लड़ ही रहा है, अभी कोरोना गया नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो कोरोना में मैं आ, मार्च में आ, फिल्म की थी मंटुआ का नानी, जो कि अब फिल्म का नाम चेंज हो चुका है, शादी हो तो ऐसे, खेसारी जी की फिल्म करके मैं आई थी मुंबई पंद्रह मार्च को।
हम्म, हम्म,
ठीक वो उसके बाद से अपनी फिल्म बैरी सेनुरवा का और प्रेम कैदी का मैं डबिंग की।
हम्म,
उसके बाद पता चला कि लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। मुझे एक और मूवी मैं साइन कर चुकी हूँ, गोपालगंज के ही डायरेक्टर हैं, धड़कन मूवी बनाए थे, भगत जी करके हैं, उनकी फिल्म करना था मुझे मार्च में पच्चीस से, फिर लॉकडाउन शुरू हो गया, फिर मैं वहीं कैदियों की तरह <laughs> रही मुंबई में, बहुत परेशान रही।
हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म, हम्म,
दो जुलाई को मैं यहाँ आई अपने गांव भेलपुर।
हम्म।
तब से मैं यहीं पे हूँ, अभी तक मुंबई नहीं जा पाई। वो इसलिए नहीं जा पा रही हूँ क्योंकि आज जितने भी भोजपुरी फ़िल्में शूट हो रही हैं सारे इलाहाबाद, बनारस, लखनऊ, गोरखपुर, ये खलीलाबाद साइड में शूटिंग हो रही है।
हम्म। हम्म।
तो अभी वहाँ आने के बाद जुलाई के बाद मुझे सितंबर में पहली फ़िल्म मिली, फ़िल्म पारो, जिसमें यश कुमार मिश्रा हीरो हैं और पूनम दुबे हीरोइन हैं।
हम्म।
यश जी के सिस्टर के करेक्टर में रोल प्ले की।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद से फिर सेकंड मूवी मुझे मिला जय माँ विंध्यवासिनी, अंजना जी के साथ, उनके बड़ी जेठानी करेक्टर की हूँ। बहुत निगेटिव रोल है, बहुत ज़बरदस्त करेक्टर है।
हम्म।
खेसारी जी ऑयल में भी पूरी फ़िल्म में हूँ शुरू से लेकर अंत तक, इसमें भी शुरू से लेकर अंत तक क्लाइमेक्स तक हूँ मैं।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद से अभी जस्ट एक और मूवी करके आई हूँ, बांध के दुपट्टे में दिल ले गई, जिसमें प्रेम सिंह हीरो हैं, नीलू शंकर सिंह हीरोइन है। उसमें यूँ समझिए कि सेकेंड लीड हीरोइन मैं भी हूँ और मेरे अपोजिट देव सिंह हैं, जो आज भोजपुरी इंडस्ट्री में अच्छा खासा उनका नाम है। तो अभी जो मैं यहाँ रुक रही हूँ, इसके आ, इसका रीज़न यही है कि यहाँ लोकल में फ़िल्में सारी शूट हो रही हैं, तो इसके कारणवश मैं यहाँ रुकी हुई हूँ। और मुंबई में कोई प्रोजेक्ट मिलेगा तो वहाँ भी जाऊँगी, अप डाउन करना है। वैसे रहना तो मुंबई में ही है, जब तक यहाँ है तब तक।
अच्छा अच्छा। अब तक कितनी फ़िल्मों में आप काम कर चुकी हैं? क्या भोजपुरी में ही करनी है कि फिर बॉलीवुड की तरफ भी आपका रुख है?
अब देखिए, अभी ना सिर्फ भोजपुरी ही कर रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ यूपी में हूँ।
हम्म।
मुंबई में होती तो शायद मैं वहाँ करती, लेकिन अभी मैं यहाँ पे हूँ तो सिर्फ भोजपुरी हो रही है।
हम्म।
सीरियल भी मैं कर चुकी हूँ, कसौटी हो तो कसौटी ज़िंदगी और गुड्डन तुमसे ना हो पाएगा और उड़ान भी किया मैंने और अलादीन भी कर चुकी हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यह तीन चार सीरियल में अच्छा उसमें काम की, इंस्पेक्टर का करेक्टर मिलता था। और बॉलीवुड फिल्म की थी वन डे, जिसमें ईशा गुप्ता है, उनके अपोजिट मेरा सब इंस्पेक्टर का करेक्टर था।
हम्म। वन डे। हम्म।
और मैं हॉलीवुड भी फिल्म की हूँ, द हंगरी, नसीर जी के साथ।
हम्म।
और उसके बाद से साउथ की भी फिल्म की मैं सम्मी टू, उसमें विक्रम हीरो हैं, उसमें ऑफिस स्टाफ का करेक्टर था। तो वो हिंदी पहले बहुत की, लेकिन ये कोरोना की वजह से एक डेढ़ साल से मैं थोड़ा सा गायब हूँ हिंदी और सीरियल से या फिल्मों से।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो अब फिर मुंबई जाऊंगी तो फिर से शुरू हो जाएगी हिंदी और वो।
तो
लेकिन भोजपुरी में इसलिए करती हूँ क्योंकि ना मुझे भोजपुरी से बहुत लगाव बा। <laughs> जान भोजपुरी से इतना लगाव बा कि हम चाह के भी भोजपुरी नहीं छोड़ सकत।
हम्म।
आ भोजपुरी में करके खुश भी बानी और हिंदी में आर्टिस्ट बानी, तो हम हर क्षेत्र में चाहेम कि काम करें, आ, चाहे वो हरियाणवी फिल्म हो या पंजाबी मूवी हो या बॉलीवुड हो, सारे फिल्मों में करना चाहती हूँ आने वाला टाइम में। हाँ, एक और मेरी दिली ख्वाहिश है कि मैं सीरियल करूँ, कोई कंटिन्यूटी मिल जाए।
हम्म। चलिए भगवान का आशीर्वाद और दर्शकों का प्यार रहेगा तो वो भी आपकी मुरादें पूरी हो जाएंगी।
जी।
हम ये जानना चाहेंगे कि जब आपने शुरुआत की तो उसके बाद क्या कंटिन्यू काम मिला या फिर आपको ब्रेक भी मिला है बीच में?
नहीं नहीं नहीं, अब भी कंटिन्यू मिल रहा है। शुरुआती दौर में कंटिन्यू मुझे फ़िल्म हो या सीरियल हो, नहीं तीन तीन महीना चार चार महीना, इवन मैं एक बार ऐसे हुआ, अभी 2019 की बात करूँ तो मुझे आठ महीना काम नहीं मिला, मैं बहुत परेशान हो गई। मुंबई में रेंट को लेके जो ऑनर है उनसे मेरी बहस हो गई, लड़ाई भी हो गई, उन्होंने मेरा बैग उठा के भी फेंक दिया, बहुत परेशान थी। उस टाइम मैं डोली फ़िल्म के लिए फ़ाइनल हुई थी अक्षरा जी के, और वो जिस दिन मुझे जाना था ठीक उस दिन दो दिन पहले वो फ़िल्म मेरे हाथ से निकल गया।
हुँ। हुँ, हुँ। निकल गई। हुँ, हुँ।
तो बहुत डिप्रेस थी, बहुत परेशान थी, बहुत स्ट्रगल है, बहुत मुश्किलें, और मुश्किलें आती हैं तो आपने भी सुना होगा कि चारों तरफ़ से आती हैं।
हुँ।
तो उस टाइम मुझे लंबा गैप के बाद फिर मुझे फ़िल्म मिली जो भी है बैरी से नुरवा 2020 में।
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
फरवरी में वो फ़िल्म मिली, थोड़ी मुझे राहत भी मिली। वो मेरे लिए बहुत लकी फ़िल्म है क्योंकि 2020 में अभी रिलीज़ हुई थी वो 16 तारीख को बी फोर यू चैनल के लिए थी वो फ़िल्म।
हुँ, हुँ।
हालाँकि उसमें मैंने नौकरानी के रोल किया है, लेकिन वो मेरे लकी इसलिए कि उसके बाद मुझे बड़ी बड़ी फ़िल्में मिलना शुरू हुई। मैं हर प्रोडक्शन हाउस में गई, हर बड़े बड़े लोगों के पास गई, लेकिन मुझे किसी ने हेल्प नहीं किया है। मैं हीरो लोग से भी मिल चुकी हूँ।
हुँ, हुँ।
बहुत मुश्किल है, बहुत दुख होता है। मैं कभी कभी अभी भी चीज़ें जब मुझे मिलती है तो मैं बहुत हैरान हो जाती हूँ। खेसारी जी की फ़िल्म मुझे मिली, वो सपना सा था, क्योंकि जब फ़िल्म करने के बाद एक सेल्फी ली थी खेसारी जी के साथ, वो देख के मैं, मेरे आँखों, आँखें नम हो गई कि मैं मैं खेसारी जी के साथ कैसे फ़िल्में कर सकती हूँ।
हुँ।
क्योंकि जिन लोगों के पास गई वहाँ पे तो मुझे कोई चांस ही नहीं था। मैं रोते हुए वापस आ गई क्योंकि मुझे मुझे लगा कि नहीं, आपने भी देखा कि इस इंडस्ट्री में बहुत सारी चीज़ें, बहुत मार्केट में लोग बहुत तरीके के मिलते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन मैं दावे के साथ कहती हूँ, आज सूर्य भगवान सामने हैं और शाम के टाइम है कि अगर आप हिम्मत रखते हैं, पेशेंस बहुत ज़रूरी है, है ना?
जी, जी, जी।
क्योंकि आप अगर थोड़े दिन में घबरा जाएँगे तो लौट के घर आ जाएँगे। लेकिन मैं भी घबराई हुई थी, रोई भी थी, ऐसा लगता था मुंबई मुझे काटने को दौड़ रहा है, जल्दी से यहाँ भागे।
हुँ, हुँ।
फाइनेंशियली प्रॉब्लम भी मुझे कोई सपोर्ट नहीं मिला है। मेरे हस्बैंड भी बोलते थे कि नहीं, मैं तुम्हें इन सब चीज़ों के लिए नहीं दे सकता, मेरी सैलरी इतनी नहीं है, तुम चाहो तो जॉब करके अपना कहीं से भी मैनेज करके तुम करो या कर लो, मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि मम्मी को भी देखना है, सब कुछ देखना है।
हुँ।
उन्होंने सीधा हाथ खड़ा कर दिया। तो फिर मैं दो तीन साल जॉब करी, ठीक है, रिटेल में जॉब करती थी। जॉब करने के बाद उसके बाद फिर मैं थिएटर की, क्योंकि मुझे शौक़ था कि मुझे एक्टिंग करना है। डिक्शन प्रॉब्लम, बहुत सारी चीज़ें आज भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं क्योंकि एजुकेशन भी नहीं है, प्रॉपर बिहार के निवासी हूँ, तो वो उसके लिए मैं शर्मिंदा नहीं होती हूँ क्योंकि ये चीज़ है।
हुँ। हुँ, हुँ।
और बाकी हम लोग जो बोलते हैं जैसे कि श्रद्धा, हिंदी में हम बोलेंगे श्रद्धा, तो भोजपुरी में उसको श्रद्धा ही बोलेंगे, का हो श्रद्धा का करता रहो।
श्रद्धा ही बोलेंगे, हाँ। क्या करता रहो।
और वही हिंदी में बोले को होई तो बोलना पड़ेगा सीधा का हो, हाँ आ, क्या श्रद्धा का कर दो, बहुत गंदा लगेगा, तो उसको हम श्रद्धा ही बोलेंगे।
श्रद्धा डिक्शन डिक्शन देखना पड़ेगा। हुँ।
और श्रद्धा क्या हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं।
श्रद्धा ही बोलेंगे, बिल्कुल।
नॉलेज बहुत ज़रूरी है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो बहुत ग्रूमिंग की डेढ़ साल में थिएटर की। आज मैं अपना गुरु राजेश दुआ सर हैं डायरेक्टर, जो दूरदर्शन के डायरेक्टर रह चुके हैं, वो रिटायर हो चुके हैं, और वो थिएटर उनका नाट्य कला मंच से एक थिएटर ग्रुप है, तो वहाँ पे मैं डेढ़ साल की।
हुँ।
बड़ा थिएटर तो इतना उनका नाम नहीं है, लेकिन वो बहुत ही अच्छे हैं और वहीं जो मेरी बजट थी मैं वहाँ जाकर सीखी।
अच्छा, आपकी शादी हो गई है?
तो हाँ, मेरी शादी हो गई।
आपने हस्बैंड का नाम लिया, मुझे ऐसे देखने से ऐसा लग रहा था फर्स्ट टाइम कि आप शादीशुदा नहीं हैं, लेकिन जैसे ही आपने हस्बैंड का नाम लिया, आपकी शादी कब हुई थी?
जी। हम्म। अ, वैसे तो आज मैं बता रही हूँ सच्चाई। <laughs> 2001 में मेरी शादी हुई थी जब मैं क्लास सेवेंथ में थी तब।
हाँ। अच्छा, अच्छा।
हाँ, फिर शादी होकर गावना वावना रही मैं और उसके बाद से फिर तीन साल बाद मेरी विदाई हुई।
अच्छा।
फिर 2004 में मैं दिल्ली गई।
हम्म,
दिल्ली जाने के बाद फिर दिल्ली के ही होकर रह गई। फिर 2018 में गई तो अभी मुंबई थी, लेकिन कोरोना ने मुझे भेलपुर भेज दिया।
हम्म। अच्छा, कोई बात नहीं, फिर से आप मुंबई चले जाएंगी।
हाँ।
तो शादी हुई, हस्बैंड सपोर्टिव हैं आपके? कितने सपोर्ट करते हैं हस्बैंड आपके?
मेरे ससुराल वाले बहुत मानते हैं। मैं अपने सास को भी एक टाइम में देखिएगा कहीं आपको मिलेगा तो महुआ चैनल पे मेरा इंटरव्यू हुआ था, तो वहाँ पे मैं बोली कि अपने सास के बेटी नहीं मैं बेटा बन के दिखाऊंगी।
अच्छा।
ये मैं लाइंस बोली थी और यही टारगेट है। मैं, मैं, जो मेरा जो नेचर है ना वो ये है कि सबको खुश रखना, मैं किसी को हर्ट ना करूँ, सबको खुश रख के अपने सपनों को पूरा करूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
और वही मैं आज भी कोशिश कर रही हूँ। मेरे ससुराल वाले बहुत खुश रहते हैं, आज भी कोई फिल्में आते हैं तो बड़ा खुश होकर देखते हैं।
हम्म,
तो अभी तक तो सपोर्ट है सारी चीज़ें, हालांकि उसमें बहुत सारे उतराव चढ़ाव है, बहुत सारी प्रॉब्लम है। एक टाइम आएगा कि वो भी मैं खुलासा करूँगी, अभी फ़िलहाल में मैं कुछ नहीं बताऊँगी।
हम्म, हम्म।
उस मुकाम तक जाऊँगी तो मैं आप सबको दर्शकों को ज़रूर बताना चाहूँगी। फ़िलहाल में कुल मिला के सपोर्ट लोग करते हैं।
चलिए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है, भगवान आपको दिन दुना रात चौगुना तरक्की दिलाए। और अ, एक चीज़ हम जानना चाहेंगे कि आपने अब तक जितनी सारी फिल्में करी हैं उसमें आपका सबसे बेस्ट फिल्म कौन था, कौन सा था?
हम्म। देखिए, सबसे बेस्ट मैं अभी जो आ, बाकी तो ये जनता जनार्दन है, वो चाहे तो किसी को भी हिट कर सकते हैं।
हम्म, हम्म,
खेसारी जी से जो खेसारी जी की फिल्म है शादी हो तो ऐसे, उससे भी बहुत सारी उम्मीदें हैं मुझे।
हम्म,
और जय माँ विंध्यवासिनी से ज़्यादा है, क्योंकि उसमें निगेटिव है।
हम्म,
हमेशा लोग अच्छी चीज़ों को याद नहीं करते हैं, है ना, बुरी चीज़ों को बहुत याद करते हैं। तो मुझे यकीन है कि उसमें बहुत छाप छोड़ने वाली हूँ मैं, और बहुत बड़े बड़े डायलॉग से और कमाल की चीज़ें हैं उसमें।
हम्म,
समर्थ चतुर्वेदी जी हैं, समर्थ जी हैं, उनके अपोजिट उनकी वाइफ का करेक्टर कर रही हूँ मैं।
हम्म, हम्म। चलिए, आपसे बात करके हमें बहुत अच्छा लगा और हम चाहेंगे और भगवान से दुआ करेंगे कि आप और ज़्यादा तरक्की करें, हमारे सिवान ज़िले का नाम रोशन हो, आपके भेलपुर गांव का नाम रोशन हो।
जी। हम्म,
अंत में जाते-जाते आप क्या संदेश देना चाहेंगी अपने दर्शकों को और जो भी आपके व्यूअर्स हैं, रिंकू भारती को जो लोग भी जानते हैं, उनको क्या आप संदेश देना चाहेंगी?
हम्म, हम्म, हम्म,
चूँकि कोरोना काल में बहुत सारी चीज़ें आपको कोरोना ने भी सिखा दिया होगा कि अ, क्या सीख मिली आपको कोरोना से और क्या संदेश देना चाहेंगे आप जरा?
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कोरोना से तो यही लगा कि कोई किसी का नहीं होता, ठीक है। आप लोग अपने आप पे वर्क कीजिए और एजुकेशन को लेके भी बोलूँगी, जितने भी हमारे न्यू बच्चे हैं उनको मैं बोलना चाहूँगी कि आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दीजिए और कोरोना ने बहुत कुछ हमें सिखाया है, बहुत लोगों लोगों बहुत बहुत लोग तबाह हो गए, बड़े बड़े बिल्डर कंपनी सब हो गए, गरीब भी बहुत ज़्यादा मैं देखती थी कि आए दिन इतने गरीब मजदूर मर रहे हैं।
हम्म, हम्म,
लेकिन ये है बिहार के बारे में एक और ही हम बात कहतनी, जब मजदूर लोग पलायन कैलस बिहार में तो न्यूज़ में आवे कि अब बिहार के लोग मर जाए, नीतीश कुमार कुछ ना कर पाई हैं।
हम्म,
लेकिन बिहार में इतना ताकत बा कि कहाँ कोरोना आके दफन हो गइल पते ना चलल। हम आइल बानी जे एकदम निश्चिंत बानी, एकदम कोनो टेंशन नहीं है।
हम्म,
हमनी के बिहार में उ ताकत बा, ई जुगाड़ू देश है, जुगाड़ पर बड़ी बड़ी बिल्डिंगें पीट देला लोग अनु। और ई एजी के लोग बहुत मेहनती है। हम खुद एगो किसान के बेटी बानी और हमें अपना पिताजी पर और अपने आप पर बहुत गर्व बा और ये भरोसा भी बा कि हमने के जब हमारे पिताजी इतना कुछ विदेशों से ज़्यादा अच्छा इनकम एजी कमा ले गृहस्थी से ही, तो हमरो बा कि हम बिना लाठी के सहारा के हम ऊ करके दिखाएम कि दुनिया याद रखी।
हम्म, हम्म।
फिलहाल में बोलला से कुछ नहीं है और हम मेहनत करतनी, आगे भी मेहनत करें।
एगो डायलॉग हो जाओ कोनो फिल्म के, जौन अ, आपके पसंद हो के फिल्म के कोनो डायलॉग।
फिल्म के डायलॉग अभी फ़िलहाल में बैरी सनुरा में जो चौरंगी लाल है बहुत लाइन मारते हैं, तो उनकरा के बड़ा जोर से डांटी ले, अपन मुँहवा देखले बड़ो हैं, एक नंबर बानर खानी बा, बानर के जाकर पहले शीशा अपना मुँह देखा, हम्म, बड़ा अइले हमरा के फंसावे, ये बोल के वहाँ से हट जाते हैं।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको रिंकू जी और बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद आपका, आपने हमें इतना महत्वपूर्ण समय आपने दिया।
हम्म, जी।
हम अ, भगवान से दुआ करेंगे, अ, लोगों का प्यार आपके लिए मांगेंगे कि दुआ करें कि आप ज़िंदगी में और ज़्यादा आगे बढ़े और फिल्में करें और ताकि हम लोग का भी नाम रोशन हो जाए।
जी।
तो बहुत बहुत शुक्रिया रिंकू जी हमसे बातचीत करने के लिए।
आपको भी दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ मैं कि आप अपने कीमती समय निकाल के यहाँ पे आए और अपने चैनल के माध्यम से मुझे दर्शकों से मिलवा रहे हैं। और दर्शकगण भोजपुरी में बोलें कि रउआ लोगन अपन आशीर्वाद दी, काहे से कि आशीर्वाद में बहुत ताकत होला। हमरा पैसा धन दौलत से ना मतलब रहा, पैसा आज रउआ देम कल ख़त्म हो जाई, आशीर्वाद देम हो सकता रउआ आशीर्वाद में रउआ दुआ में वो हमारा चीज़ मिल जाओ कि हमार ज़िंदगी हमारा लाइफ सेट हो जाओ। तो अपन आशीर्वाद बनौले रही लोगिन। आ ई चैनल के भी रउआ लोगिन देखी और सब्सक्राइब करें और, और का बोली, बस अपन आशीर्वाद देती लो। धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दर्शकों, देखा आपने हमारे साथ अ, भोजपुरी इंडस्ट्री की उभरती हुई कलाकारा अ, रिंकू भारती हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। हम चाहेंगे कि आप इन्हें सपोर्ट करें, इनकी फिल्मों को देखें और बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। देखते रहिए SIWAN NEWS। जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक कर दीजिएगा। Thank you.
S C C solar street light N S I C I S O and C E approved government of India शहर एवं ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय नियमता के अनुसार लगाया जा रहा है। डिस्ट्रीब्यूटरशिप एवं अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें।